भोजपुरी फैंस के बीच khesari Lal Yadav की क्या अहमियत है, ये शायद बताने की ज़रूरत नहीं है। उनकी फ़ैन फॉलोइंग लाखों में है। khesari Lal Yadav आज जिस मुकाम पर हैं, वहां पहुंचना इतना आसान नहीं था। आइए जानते हैं khesari Lal Yadav के ज़िंदगी के सफ़र के बारे में। खेसारी लाल का जन्म बिहार के छपरा ज़िले में हुआ था। उनका जन्म 31 जुलाई 1986 को हुआ है। खेसारी लाल यादव का असली नाम शत्रुघ्न यादव है और उनके पिता का नाम मंगरू यादव है। खेसारी लाल यादव का बचपन बहुत ही कष्टदायक और प्रेरणादायक है। उनका जन्म बहुत ही गरीब परिवार में हुआ था। उनकी गरीबी का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब खेसारी लाल यादव अपनी मां के पेट में पल रहे थे, तब उनका मिट्टी का घर गिर गया था। उनकी मां पड़ोसी के घर में रह रही थी। खेसारी लाल यादव की मां ने उन्हें पड़ोसी के घर पर जन्म दिया। खेसारी लाल को बचपन से ही एक्टिंग और गाना गाने का बेहद शौक था। उनकी पढ़ाई लिखाई गांव के ही सरकारी स्कूल में हुई है। उन्होंने मैट्रिक तक ही पढ़ाई की है। अपने घर परिवार को चलाने के लिए वे बिहार से दिल्ली चले गए। दिल्ली में धागा कटाई मशीन चलाते थे। उसके बाद उनकी शादी हो गई। घर परिवार का खर्च अधिक होने के कारण दिल्ली के ओखला संजय कॉलोनी में लिट्टी चोखा की दुकान भी किया। और इस काम को करने में उनकी पत्नी और उनके पिता का काफ़ी सहयोग रहा। ढाई साल तक ये सिलसिला चलता रहा। इसी बीच उनकी नौकरी बीएसएफ में हो गई, पर उनका मन वहां भी नहीं लगा। खेसारी लाल ने नौकरी छोड़ दी, क्योंकि खेसारी लाल को तो कुछ और ही बनना था। उनकी किस्मत कहीं और उनका इंतज़ार कर रही थी। लिट्टी चोखे के पैसों से ही उन्होंने अपना पहला भोजपुरी गानों का एल्बम बनाया, मगर वह नहीं चला। कुछ दिनों तक वे छोटे मोटे शो किया करते थे, जिससे उनको कुछ पैसे मिल जाते थे। उसके बाद उनकी दूसरी भोजपुरी एल्बम माल भेटाई मेला आई, जो काफ़ी हिट साबित हुई। उसके बाद खेसारी लाल यादव की पहली फिल्म साजन चले ससुराल आई। इस फिल्म से वे रातों रात भोजपुरी फिल्म जगत के सुपरस्टार बन गए। खेसारी लाल यादव भोजपुरी सिनेमा के लगभग सभी एक्टर और एक्ट्रेस के साथ काम कर चुके हैं। उन्होंने भोजपुरी सिनेमा में काफ़ी हिट फिल्में दी हैं। अपनी दमदार एक्टिंग की वजह से लाखों लोगों के दिल पर तो राज किया ही है खेसारी लाल ने, लेकिन अपनी गायकी से भी लोगों के दिलो दिमाग पर छा गए हैं khesari Lal Yadav. उनका पहला सुपरहिट गाना मिलते मरद हमके भूल गइलू है। उनके इस गाने को बेशुमार प्यार मिला। उसके बाद उन्होंने एक और गाना गाया पियवा रहले हमर सऊदी रे भौजी। इस गाने ने भी दर्शकों से खूब प्यार बटोरा। आज उनकी गाने के दीवाने पूरी दुनिया में हैं और जब भी उनका कोई गाना आता है तो ट्रेंडिंग में चला जाता है। भोजपुरी एक्ट्रेस काजल राघवानी और khesari Lal की जोड़ी एक समय पर भोजपुरी हिट जोड़ियों में से एक रही है। दोनों की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री को देखकर रिलेशनशिप की काफ़ी खबरें मीडिया में रही हैं। लेकिन कुछ दिनों के बाद ये पता लगा कि ये सिर्फ अफवाह है और वो अपनी पत्नी के प्रति बहुत समर्पित हैं। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के जाने माने सुपरहिट actor khesari Lal Yadav को तिहाड़ जेल दिल्ली में तीन दिन तक बंद रहना पड़ा था, क्योंकि सानिया मिर्जा ने khesari Lal Yadav पर मानहानि का केस दर्ज करवाया था, क्योंकि khesari Lal ने टेनिस स्टार सानिया मिर्जा के ऊपर एक एल्बम बनाया था, जिससे सानिया मिर्जा काफ़ी आहत हुई थी। Khesari Lal Yadav की शादी 15 जून 2006 को चंदा देवी से हुई थी। Khesari Lal Yadav अपनी पत्नी को काफ़ी लकी मानते हैं। आज उनके पास जो कुछ भी है, इन सब का क्रेडिट वे अपनी पत्नी को ही देते हैं।